लगातार जारी है। इस बैठक में कांग्रेस की दूसरी लिस्ट को लेकर चर्चा हुई है। ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है। कांग्रेस सीईसी की उप समिति की बड़ी बैठक हुई है, जिसमें छत्तीसगढ़ कांग्रेस के तमाम बड़े नेता शामिल हुए हैं। पहली सूची में कांग्रेस ने 30 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की थी। इसमें ज्यादातर कैबिनेट के मंत्री और पार्टी के बड़े नेताओं के नाम थे। सूत्रों के हवाले से खबर है कि पहली सूची की तरह दूसरी सूची में भी मौजूदा विधायकों के टिकट कट सकते हैं। सर्वे के आधार पर जिन विधायकों की रिपोर्ट कमजोर है, उनको पार्टी इस बार टिकट नहीं दे रही है। बता दें कि सीएम bhupesh baghel से लेकर तमाम नेता यह कहते आए हैं कि जो भी विधायक सर्वे रिपोर्ट में कमजोर पाए जाएंगे, उनका टिकट काट दिया जाएगा। इधर रायपुर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। कांग्रेस में लगभग सभी सीटों पर नाम तय हो गए हैं। 15 से 20 सीटों पर अभी भी लगातार मंथन जारी है। दूसरी सूची में 36 प्रत्याशियों के नाम पर मोहर लग गई है। भरतपुर से गुलाब कमरो, मनेन्द्रगढ़ से प्रभा पटेल, ऐसे करीब 36 नामों पर मोहर लग गई है। कांग्रेस में लगभग सभी सीटों पर कांग्रेस पार्टी ने नाम तय कर लिया है। ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है इस बैठक के बाद। बता दें आपको, बैकुंठपुर से अंबिका सिंहदेव, प्रेमनगर से भानु प्रताप सिंह, भटगांव से पारसनाथ राजवाड़े, रामानुजगंज से अजय तिर्की, ये वो नाम है जिन पर सहमति बनी है। अभी औपचारिक ऐलान होना बाकी है, लेकिन लुंड्रा से डॉक्टर प्रीतम राम, लैलूंगा से चक्रधर सिंह सिदार, सारंगढ़ से कांग्रेस दे सकती है पद्मा मनहर या उत, बता दें आपको उत्तरी जांगड़े को। तो ये बड़े नाम हैं जिन पर पार्टी ने लगभग सहमति तय कर ली है। फिलहाल नाम का ऐलान होना बाकी है, जो कि अगली सूची में होगा। धर्मजयगढ़ से लालजीत सिंह, रामपुर से श्यामलाल कंवर, कटघोरा से पुरुषोत्तम कंवर, लोरमी से थानेश्वर साहू, मुंगेली से रूपलाल कोसरे या संजीत बनर्जी, यहां दो नाम का पैनल है। बिलासपुर से शैलेश पांडे, ये वो नाम है जिन पर लगभग सहमति बन गई है और अगली सूची में इनका नाम आना तय माना जा रहा है। बिलासपुर से शैलेश पांडे का नाम लगभग तय माना जा रहा है। अकलतरा से कांग्रेस राघवेंद्र सिंह को टिकट दे सकती है, बड़ी जानकारी सामने आ रही है। सारंगढ़ से पद्मा मनहरिया उत्तरी जांगड़े, इसके साथ साथ धर्मजयगढ़ से लालजीत सिंह को टिकट मिल सकता है। चंद्रपुर से रामकुमार यादव का नाम लगभग तय माना जा रहा है। जय जयपुर से चोलेश्वर चंद्राकर या टेकचंद चंद्रा, ये वो नाम है जहां दो नाम का पैनल है। बिलासपुर से शैलेश पांडे का नाम लगभग फाइनल माना जा रहा है। पामगढ़ से शेषराज हरवंश या रवि भारद्वाज, बसना से देवेंद्र बहादुर, बिलाईगढ़ से पीयूष कोसरे या फिर कविता प्राण लहरे, ये वो नाम है जिन पर दो नाम का पैनल है, जिन पर सहमति लगभग बन गई है और किसी एक प्रत्याशी को कांग्रेस अपना आधिकारिक प्रत्याशी घोषित करेगी अगली सूची में। ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है। और चलेंगे रायपुर, बात करेंगे सहयोगी वैभव पांडे से। वैभव, चूंकि लगातार बैठक लगातार जारी है, सूची का इंतजार है, लगभग 36 नाम कांग्रेस पार्टी ने तय कर लिए हैं, सहमति बन गई है, सिर्फ ऐलान होना बाकी है। वो कौन कौन से नाम और क्या इसका पैरामीटर?
आ, बिल्कुल जो सूची हमारे पास आई है उसमें मुताबिक 36 नाम तो लगभग फाइनल है। आ, दो एक तीन सीटों पर करीब करीब जो है दो लोगों के नाम सामने आए हैं, उस पर अभी सहमति बनाने की कोशिश हो रही है, जिसमें से एक रायपुर दक्षिण है जहां पे महंत राम सुंदर दास लगभग तय है, लेकिन प्रमोद दुबे का नाम भी जुड़ा हुआ है। इसी तरीके से पामगढ़ में शेषराज हरबंस और रवि भारद्वाज का नाम जुड़ा हुआ है। जयजयपुर में चोलेश्वर चंद्राकर और टेकचंद चंद्रा का नाम जुड़ा हुआ है। मुंगेली में रूपलाल कोसरे और संजीत बनर्जी का नाम जुड़ा हुआ है। बिलाईगढ़ में पीयूष कोसरे और कविता प्राण लहरे का नाम जुड़ा हुआ है। तो कुछ सीटों पर दो नाम जरूर है, लेकिन उस पर लगभग सहमति बनाने की कोशिश हो रही है किसी एक नाम पर। जबकि कई सीटें ऐसी है जहां पे अभी पार्टी बहुत असमंजस की स्थिति में है, जैसे कि प्रतापपुर में डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम जो कि वर्तमान में विधायक है, भूपेश कैबिनेट में मंत्री रहे हैं, उनके नाम को लेकर अभी सहमति बनाने की कोशिश हो रही है। संभव है कि उनका नाम कट सकता है। वैसे हमारे पास जो जानकारी आई थी उसमें उनका नाम काटा जा रहा है। आ, इसी तरीके से सामरी सामरी और रामानुजगंज जहाँ पे बृहस्पति सिंह और चिंतामणि महाराज है जो वर्तमान में विधायक है, तो उनके नामों को लेकर के भी पार्टी के भीतर में अभी आम सहमति नहीं बनाई है। तो कई सीटों पर बड़ा असमंजस की।
इस विधायक है जिनका टिकट इस साल चुनाव में संकट में है। आठ नाम पहली सूची में काटे गए हैं, पंद्रह नाम कटना अभी बाकी है जिनके टिकट कांग्रेस पार्टी काट सकती है। फिलहाल ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है। पहली सूची में आठ विधायकों की टिकट काटी गई थी और आपको बता दें अभी पंद्रह नाम और हैं जो कांग्रेस पार्टी काट सकती है मौजूदा विधायकों के। ये बड़ी जानकारी सामने आ रही। बिलाईगढ़ से चंद्रदेव राय, कसडोल से शकुंतला साहू, बता दें आपको इन विधायकों के टिकट काटे हैं। नवागढ़ से गुरदयाल सिंह बंजारे का टिकट काटा है। पंडरिया से ममता चंद्राकर को मौका नहीं मिला है। डोंगरगढ़ से भुवनेश्वर सिंह बघेल का टिकट कांग्रेस ने पहली सूची में काट दिया। ये वो तीन नाम, इसके आगे तीन नाम और आपको दिखाएंगे। कांग्रेस ने इन विधायकों के टिकट काटे हैं, ऐसे कुल आठ विधायक हैं। अगली सूची में बता दें आपको, पहली सूची में खुज्जी से छन्नी साहू का टिकट कांग्रेस पार्टी ने काटा है। अंतागढ़ से अनूप नाग का टिकट कटा है। कांकेर से शिशुपाल शोरी को पार्टी ने मौका इस बार नहीं दिया है। इसके अलावा आपको बता दें ये आठ वो नाम है जिनके टिकट पहली सूची में कांग्रेस पार्टी काट चुकी है, इन्हें अब मौका पार्टी ने इस बार नहीं दिया है। इसके अलावा दो और नाम हैं जो कांग्रेस पार्टी ने जिनके टिकट काटे हैं। बता दें आपको अभी फिलहाल पंद्रह नाम और संकट में है, जिसमें भिलाईगढ़ का चंद्रदेव राय, कसडोल से शकुंतला साहू, भिलाई नगर से देवेंद्र यादव, ये वो नाम है जिनके टिकट कट सकते हैं। अगली सूची में सरायपाली से किस्मतलाल नंद का नाम कट सकता है। मनेन्द्रगढ़ से विनय जायसवाल को मौका पार्टी ना दें, ऐसा हो सकता है। जशपुर से विनय भगत का नाम कट सकता है। प्रेमनगर से खेलसाय सिंह का नाम कट सकता है। प्रतापपुर से डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम शिक्षा मंत्री रहे सरकार में, उनका टिकट पार्टी काट सकती है। ऐसे तखतपुर से रश्मि सिंह, महासमुंद से विनोद चंद्राकर, रायपुर ग्रामीण से सत्यनारायण शर्मा का टिकट पार्टी काट सकती है। इनके बेटे पंकज शर्मा को टिकट दे सकती है।
और चलेंगे एक बार फिर रायपुर, बात करेंगे सहयोगी वैभव शिव पांडे से। वैभव, चूंकि फिलहाल आठ विधायकों का टिकट पार्टी पहली सूची में काट चुकी है, पंद्रह और विधायक हैं, सूत्र ऐसी जानकारी दे रहे हैं, क्या इनका टिकट भी दूसरी सूची में काटा जाएगा? क्या इनपुट है हमारे पास?
आ, बिल्कुल, जो दूसरी सूची आएगी उसमें भी कुछ विधायकों के नाम आपको कटे हुए मिलेंगे, क्योंकि पार्टी ने पहले ही तय कर लिया है कि जो जिताऊ कैंडिडेट है उन्हें ही मैदान में उतारा जाएगा और इसमें ये नहीं देखा जाएगा कि वर्तमान में वो विधायक है इसलिए उन्हें टिकट दी जाएगी, ये देखा जाएगा कि वहाँ से चुनाव कौन जीत सकता है। यही वजह है कि लगभग पंद्रह सीटों पर कांग्रेस पार्टी जो वर्तमान में विधायक है उनकी टिकट काट सकती है, ऐसी सूचना है। अगर पंद्रह का आंकड़ा कुछ कम हुआ तो संभावना है कि 11 और 12 तक तो पहुंच ही जाएगा, क्योंकि पार्टी ने पहले ही कहा हुआ है कि 20 से 22 विधायकों की टिकट आ, काटी जाएगी और 40 से अधिक जो है नए चेहरे इस बार विधानसभा चुनाव में दिखेंगे। तो उसी के तहत, उसी रणनीति के तहत पार्टी काम कर रही है और पार्टी ने अलग अलग स्तरों पे जो सर्वे करवाए थे उसमें भी जो रिपोर्ट आई है उसको भी एक बड़ा आधार रखा है। जो सर्वे रिपोर्ट कांग्रेस पार्टी के पास आई है वो औसतन यही आई है कि सरकार को लेकर उतनी नाराजगी नहीं है जितनी नाराजगी विधायकों को लेकर के है। यही वजह है कि आप देखिए जो पहली सूची आई तीस नाम जो सामने आए उसमें से आठ विधायकों की टिकट काट दी गई है, तो अभी तो साठ बचे हुए हैं, सो साठ आएंगे तो स्वाभाविक है कि वो आंकड़ा बारह से पंद्रह के बीच चला ही जाएगा। और जैसा हम तमाम जो नाम दिखाई रहे हैं कि कहाँ कहाँ से टिकट काटी जा सकती है वो सूची स्क्रीन पर है, तो वो संभावना है। कुछ एक सीट ऐसी है जहां पे वरिष्ठ होने के चलते जो नेता है उन्होंने सहमति दी है कि उन्हें इस बार पार्टी टिकट न दे बल्कि उनकी जगह दूसरे को दे दे। तो उसमें एक बड़ा उदाहरण आप सत्यनारायण शर्मा जी का ले सकते हैं जो कि रायपुर ग्रामीण से विधायक है, लगातार विधायक रहे हैं, उन्होंने अपने बेटे पंकज शर्मा का नाम आगे किया है। तो ऐसी कुछ सीटें हैं जहां पे खुद से विधायकों ने अपनी सहमति दी है सीट छोड़ने की, तो उस पर भी विचार विमर्श के बाद ये तय किया गया है कि जो नाम सुझाए गए हैं उन्हें पार्टी टिकट देने जा रही है।
ये ये जो नाम का जिक्र अभी हम कर रहे हैं कि आने वाली सूची में ये नाम भी काटे जा सकते हैं, करीब दर्जन भर विधायकों के टिकट काटे जा सकते हैं जो कि मौजूदा विधायक हैं, लेकिन क्या इन विधायकों के टिकट कटने के बाद में जो विरोध के सुर उठ सकते हैं, क्या उसे कंट्रोल करने के लिए पार्टी ने कोई रणनीति या कोई फॉर्मूला तैयार किया है?
हाँ जी बिल्कुल, उसे लेकर पार्टी एकदम से तैयार है और पार्टी ने अपने सभी वरिष्ठ नेताओं को जो जो जहां से आते हैं जिनकी बड़ी भूमिका रहती है उन्हें कहा गया है कि आप उन इलाकों को मैनेज करेंगे। जैसे सरगुजा अंचल से आते हैं ts Singh Deo, सबसे बड़े नेता हैं उस अंचल के, तो स्वाभाविक तौर पर ts Singh Deo की जिम्मेदारी रहेगी कि अगर सरगुजा अंचल से विधायकों की टिकट काटी जा रही है तो वहाँ पे वो उन स्थितियों को, परिस्थितियों को संभाले। दुर्ग संभाग से खुद मुख्यमंत्री bhupesh baghel आते हैं, ताम्रध्वज साहू आते हैं, रविंद्र चौबे आते हैं। अगर इन इलाकों में कहीं पे कोई दिक्कत है, बगावती तेवर है, तो उसे शांत करने की जिम्मेदारी इनके ऊपर रहेगी। बिलासपुर संभाग से चरणदास महंत जैसे नेता आते हैं तो उनकी बड़ी भूमिका रहेगी कि इन इलाकों में वो मैनेज करें।
जी।
कुछ सीटों, अभी जो पहली सूची आई उसमें बहुत ज़्यादा नाराजगी खुलकर सामने नहीं आई है, सिवाय एक सीट को लेकर के, वो अंतागढ़ है जहां पे वर्तमान में विधायक अनूप नाग है। उन्होंने जरूर खुलकर कहा कि पार्टी ने उनकी अनदेखी की है और वो निर्दलीय चुनाव लड़ सकते हैं। हालांकि इसकी संभावना बहुत कम है। अनूप नाग से कांग्रेस पार्टी के सीनियर नेता बातचीत कर रहे हैं, लेकिन अगर इस तरह का भी बयान सामने आ रहा है तो वो साफ तौर पे नाराजगी दिख रही है। पंडरिया से नीलकंठ चंद्रवंशी को कांग्रेस पार्टी ने टिकट दी है, लेकिन अर्जुन तिवारी वहां से प्रमुख दावेदार थे। अर्जुन तिवारी वहां इलाके में बैठक कर रहे हैं, ऐसी जानकारी मिल रही है, और वो भी बगावती तेवर अपना सकते हैं, निर्दलीय चुनाव लड़ सकते हैं, इसकी संभावना है, लेकिन उन्हें भी मैनेज कर लिया जाएगा ऐसा लग रहा है। तो कांग्रेस पार्टी में विरोध के स्वर उस तरह से दिखाई नहीं पड़ रहे हैं जितने बीजेपी के भीतर में दिखाई पड़े हैं। नहीं तो अमूमन ये होता है कि कांग्रेस पार्टी में सर्वाधिक जो है विरोध के स्वर आते हैं टिकट बंटने के बाद। मुझे याद है 2018 के चुनाव में किस तरह से कितना विरोध हुआ था और यहाँ तक कि कांग्रेस कार्यालय राजीव भवन में तोड़फोड़ भी हो गई थी।
जी।
तो लेकिन इस बार परिस्थितियां वैसी नहीं है, शायद सरकार होने का फायदा कांग्रेस पार्टी को ज्यादा मिल रहा है।
बिल्कुल, यानी कि इस बार परिस्थितियां पहले से बेहतर है और ऐसे में साफ तौर पर कांग्रेस की जो रणनीति है वो।